नमस्कार मैं हूँ आपके साथ जोती हो और आप देख रहें कुछा टूड़ी लाइब नियोज आईए बढ़ते ही खबरों के ओर ग्राम पंचायत हंडिया में हुआ रोजगार मेले का आयोजन किया गया जिसमें ASIS कमपनी निमच ट्रेनिंग सेंटर द्वारा युबाव की भरती प्रक्रिया की गई बस ही जारी बरसात के बिच हुई बड़ी संक्या में नवीवेक वेरजगार भरती प्रक्रिया में सामिल होने आये बता जाता है कि लगभग 82 लोगों ने इस प्रक्रिया में चैन के लिए आविदन किया था जिसमें 25 यूगों का चैन हुआ है बरती अधिकारी प्रजमोन बैस्टरा ने बताए कि हमारे दौर राद प्रदेश भार में सभी जगर रोजगर मेले के आयोजन से भरती प्रक्रिया की जाती है हर्दा जिले में भी सभी तैसलों में भरती प्रक्रिया का काम इस समय चल रहा है इसमें प्रसिक्चन के प्रस्रात राष्टी अब अंतराष्टी ओद्धू की चैतर में जाब दे जाएंगे जैसे दिल्ली का लाल दिलाख हजुराय का मंदीर साची स्तूप होंडा कमपनी के लोशकर कमपनी आदी पर इन युगों की भरती की जा सकेगी इस दोरान पंचाथ सच्चू केलास योगी सरपन्त प्रतिनिती प्रविन बर्मा साहक सच्चू संदिप राठोर आदी मौजुद रहे हैं क्या करीक्रा हुआ योगी जिया जहां पर मैं केलाश श्योगी सर्चू घंडिया जिला पंचाथ के आदे सरुशा तीनों एप्लाग में अपने रोजगार मेला का आयर्जन रखा गया है तो आज आयर्जन हमारे घंडिया मेरा खाय है इसमें आसपास के गार्मन छित्र के युबा रोजगार यूबा लड़के रोजगार के लिए यहां उपस्तित हुए है और जिल्यके अधिकारी दुबारा ये कारिक्रम रखा रहा है जो की सुर्ट्षा गार्ड और सुपर्वाजर की बस्ति की अट रही है एक महिने की ट्रेनिंग के तुरंद बाद ही सेट्यूर्टी गार्ड को बड़ी-बड़ी और राष्टी अंतराष्टी गौदवी शेत्रों में उनको जोब लगाया जाता है जो की एक महिने की आवासी प्रक्षिशन के तुरंद बाद ही जो इसमें जौब लगाया जा रहा है और ये प्रक्षिशन देकर खुशल सर्मिक के तौर पर आरारम से काम करते हैं अंडिया ग्राम पंचायत के द्वारा यहां पर भत्ती की गई और यहां पर शिक्षित बेरुजगार नभीवग जो की पियासी लड़कों ने यहां पर इंटर्वू दिया और इंटर्वू देकर उनमें से सिर्क 25 लोगों का चैन किया गया अगर आपने हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन पर क्लिक करें